नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में। तो आज के वीडियो लेक्चर में हम ऐसे प्रॉब्लम के बारे में डिस्कस करने वाले हैं कि जो आज के मॉडर्न लाइफस्टाइल के अंदर काफ़ी ज़्यादा देखने को मिल रही है, जैसे कि थकावट जो है वो आपको बहुत ज़्यादा लगती है। फिर दूसरा हम देखें तो कमजोरी या फिर थकान जैसा आप महसूस करते हैं। फिर काफ़ी ज़्यादा आलस आती है या फिर आप सुस्ती जैसा महसूस करते हैं और आपकी इम्यूनिटी कई बार काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर रहती है और उसके कारण बहुत सारे कॉम्प्लिकेशंस जो है वो देखने को मिलते हैं। तो ये प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए कौन सी दवाइयाँ यूज़ कर सकते हैं, तो उसके बारे में हम डिटेल में सीखते हैं आज के लेक्चर में और जानते हैं कमजोरी और थकान के बारे में। तो ऐसे ही आपको सीखना है बहुत सारी दवाइयों के बारे में, बीमारियों के बारे में, तो आप medicine कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। तो ये कोर्स को ज्वाइन करने के लिए आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं या फिर हमारी मोबाइल एप्लीकेशन को आप डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। तो अब आते हैं टॉपिक पे और समझते हैं कमजोरी या फिर थकान की दवाइयों के बारे में और ये प्रॉब्लम के बारे में सबसे पहले बेसिक जानकारी हम लेते हैं। तो कमजोरी या फिर थकान को मेडिकल टर्म्स के अंदर लिथार्जी या फिर लेजीनेस कहा जाता है कि जो आपको लंबे समय तक रहती है और ऐसी मेडिकल कंडीशन की जिसके अंदर आप काफ़ी ज़्यादा वीकनेस फील करते हैं, शरीर में एनर्जी कम है, मतलब कि काफ़ी ज़्यादा आपको थकावट महसूस होती है, फिर काफ़ी ज़्यादा आप जो है वो लेजीनेस जैसा फील करते हैं, आलस आती है, सुस्ती आती है। तो उसके हम कुछ सिम्टम्स देखें तो सबसे पहला सिम्टम्स है कि काफ़ी ज़्यादा आप थक जाते हैं। कुछ भी आपने फिजिकल एक्टिविटी की या फिर काम कुछ करते भी नहीं, फिर भी आप जो है वो काफ़ी ज़्यादा थकावट महसूस करते हैं। सेकंड सिम्टम हम देखें तो सामान्य दुर्बलता या फिर कमजोरी जैसा जो है आप महसूस करते हैं, काफ़ी आप अपने आप को जो है वो वीक फील करते हैं कि जिससे कुछ भी आप काम अच्छे से नहीं कर पाते। तीसरा हम देखें तो लेथार्जी या फिर लेजीनेस, मतलब कि बहुत ज़्यादा सुस्ती या फिर आलस आती है, मतलब कि आपको कुछ भी काम करने का मन नहीं होता, अच्छे से काम कोई करना है चाहो आप तो भी वो नहीं कर पाते because कि आपको जो है वो सुस्ती आती है, आलस जैसा आप फील करते हैं। फिर बार बार जो है वो आपको इन्फेक्शन हो जाते हैं because आपकी इम्यूनिटी जो है कम रहती है और इम्यूनिटी कम होने के कारण कोई भी इन्फेक्शन आपको बहुत जल्द लग जाता है, जैसे कि कोई बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, वायरल इन्फेक्शन है, वो आपको बहुत जल्द जो है वो हो जाता है। फिर डिक्रीज एबिलिटी टू थिंक, मतलब कि जो सोचने की क्षमता जो होती है किसी भी इंसान की वो कम हो जाती है। फिर छठा हम देखें एक रीज़न या फिर सिम्टम, तो वो है कि डिक्रीज एबिलिटी टू वर्क, मतलब कि जो काम करने की जो क्षमता होती है किसी भी इंसान की वो जो है वो कम हो जाती है, कि चाहे वो मेल है या फिर फीमेल है, दोनों के अंदर ये कॉम्प्लिकेशंस जो है वो देखने को मिलती है।
फिर अब उसके कुछ रीज़न हम देखें तो पहला जो रीज़न है वो है इम्यूनिटी जो है वो आपकी कम होना, कि कमज़ोर इम्यूनिटी वाले जो लोग होते हैं उनको ये प्रॉब्लम काफ़ी ज़्यादा सताती है। फिर सेकंड हम देखें तो कोई बीमारी में से आप रिकवर हुए हैं, कि मान लो कि लंबे समय तक आप कोई बीमारी से पीड़ित थे और वो बीमारी में से अभी रिकवर हुए हैं तो भी आपको थकान, कमजोरी जैसा महसूस होता है। तीसरा हम देखें तो जो न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी होती है, मतलब कि शरीर में जो पोषक तत्वों की कमी होती है, प्रॉपर आप ऐसा डाइट नहीं ले पाते कि जिसके कारण आपको सही न्यूट्रिशंस मिले, तो उसके कारण भी ये प्रॉब्लम जो है वो हो सकती है। कि स्पेशली आप ऐसा खाना खाते कि जो स्पेशली जंक फूड टाइप का है, फास्ट फूड टाइप का है, कि जिसमें कोई प्रॉपर न्यूट्रिशंस आपके शरीर को नहीं मिलते और उसके कारण भी आगे जाके ये प्रॉब्लम जो है वो आपको हो सकती है। फिर कुछ दवाइयों के साइड इफेक्ट्स के कारण भी ये प्रॉब्लम होता है कि मान लो आपने कोई एंटीवायरल मेडिकेशन ली है और उसकी पूरी थेरापी चली थी और वो ख़त्म होने के बाद भी आपके शरीर में काफ़ी ज़्यादा वीकनेस रहती है, एंटीबैक्टीरियल कुछ दवाइयाँ ली थी उसको लेने के बाद भी ये प्रॉब्लम होती है। तो ऐसे बहुत सारे अलग अलग क्लास के मेडिकेशंस होते हैं कि जिनके साइड इफेक्ट के कारण भी थकावट, कमजोरी जैसा जो हम फील करते हैं। फिर आ, कुछ बीमारियों की कंडीशन के, जैसे कि कोई हाई कोलेस्ट्रॉल वाला पेशेंट है, हाइपरटेंशन का पेशेंट है, डायबिटीज़ का पेशेंट है, या फिर शुगर का प्रॉब्लम वाला कोई पेशेंट की जिसकी शुगर कई बार बढ़ जाती है या फिर शुगर कई बार कम हो जाती है, किडनी रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है या फिर अस्थमा, स्ट्रोक, अल्सर, जैसे कोई भी बीमारी आपके शरीर के अंदर है तो जो रोग की जो स्थिति हम कहते हैं उसके कारण भी आप ये प्रॉब्लम जो है वो फील कर सकते हैं। फिर जो मेजर डिप्रेसिव डिसऑर्डर जो कहा जाता है कि जो डिप्रेशन टाइप का जो प्रॉब्लम है उसमें भी ये एक सिम्टम देखने को मिलता है। तो ये एक रीज़न बनता है कि अगर किसी को मेंटल हेल्थ रिलेटेड प्रॉब्लम है तो भी ये थकान, कमजोरी जैसा लोग महसूस करते हैं। फिर ये एक काफ़ी एक बड़ा रीज़न है कि थकावट या फिर कमजोरी के लिए कि आपकी नींद जो है वो पूरी नहीं होती, कि जो एट घंटे की प्रॉपर एक साउंड स्लीप होनी चाहिए, मतलब कि गहरी नींद आनी चाहिए आठ घंटे की, वो किसी को नहीं आती और उसके कारण भी ये प्रॉब्लम होता है कि आपकी नींद पूरी नहीं होती तो दूसरे पूरे दिन जो है वो आप जो है काफ़ी वीक फील करते हैं, थकान जैसा फील करते हैं, आलस आती है, सुस्ती जैसा आप महसूस करते हैं और उसका एक सबसे बड़ा रीज़न होता है नींद पूरी न होना। तो ये प्रॉब्लम को डायग्नोस कैसे कर सकते हैं कि कैसे हम रीज़न पता लगा सकते हैं कि कौन से कारण से आपको ये प्रॉब्लम हो रही है। तो आ, सबसे पहले पेशेंट की मेडिकल हिस्ट्री चेक करना जरूरी है कि अगर कोई ऐसा कंप्लेन करता है कि उसको काफ़ी ज़्यादा थकावट रहती है, कमजोरी जैसा फील होता है, तो उसका एक प्रॉपर मेडिकल हिस्ट्री करने चेक करनी चाहिए। पेशेंट काउंसलिंग करना चाहिए कि पास्ट में कोई बीमारी थी या नहीं और वो बीमारी में उन्होंने कौन सी दवाइयाँ वगैरह ली थी, तो वो सब अच्छे से चेक करना होता है कि जिसको हम एक पेशेंट काउंसलिंग कहते हैं।
सेकंड, फिजिकल एग्जामिनेशन से पता चल सकता है कि प्रॉपर आप उसकी फिजिकल हेल्थ वगैरह चेक करो तो भी आइडिया आ जाता है फिजिकल एग्जामिनेशन के दौरान। ब्लड टेस्ट से आइडिया आता है कि क्या प्रॉब्लम हो सकती है उसको। न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी के लिए भी इस टाइप के टेस्ट करा सकते हैं। उसके अलावा ब्लड शुगर का टेस्ट कराना काफ़ी ज़रूरी रहता है कि शुगर बढ़ रही है या शुगर उसकी कम रही हो रही है। तो शुगर की जांच जरूर से करानी चाहिए रेगुलरली, कि जिससे एक रीज़न पता चल सके कि शुगर आपकी बढ़ रही है या फिर शुगर आपकी कम हो रही है। फिर सीटी स्कैन या फिर एमआरआई यहाँ पे करना जो है वो काफ़ी ज़रूरी बनता है कि जिससे अगर कोई ब्रेन रिलेटेड इश्यू हो, मेंटल हेल्थ रिलेटेड कोई प्रॉब्लम हो रही है तो उसका भी हम एक प्रॉपर डायग्नोसिस जो है वो कर सकते हैं। अब आते हैं उसके ट्रीटमेंट के पोर्शन में। तो ट्रीटमेंट में सबसे पहले जो पेशेंट है या फिर जो भी ऐसा कोई फील कर रहा है तो उसको पानी ज़्यादा पीना चाहिए, एटलीस्ट 2 से 3 लीटर जितना आप पानी पीजिए पूरे दिन के अंदर। सेकंड, जो फ्रेश फ्रूट जूस वगैरह होते हैं वो आपको ज़रूर से लेना चाहिए कि जिससे आपके शरीर के अंदर जो पोषक तत्व होते हैं, न्यूट्रिशन से वो मिलते हैं। फिर एक अच्छी हेल्दी डाइट वगैरह लेनी चाहिए। आपका स्ट्रेस लेवल जो है वो कम करना चाहिए कि स्ट्रेस के कारण भी कई बार ये प्रॉब्लम होती है, तो योगा एंड मेडिटेशन वगैरह आप कर सकते हैं कि जिससे आपका स्ट्रेस लेवल जो है वो कम हो। फिर एक यहाँ पे एक ट्रीटमेंट पे एक ऑप्शन है कि आपको नींद पूरी करनी चाहिए, उचित नींद लेनी चाहिए कि जो 8 घंटे की प्रॉपर नींद है वो पूरी करनी चाहिए। और नींद आपकी पूरी नहीं तो आपको डॉक्टर या फिर फार्मासिस्ट को अच्छे से कंसल्ट करके उस रिलेटेड मेडिकेशंस जो है वो स्टार्ट करनी चाहिए जिससे आपकी नींद अच्छी आए। फिर अब समझते हैं medicine के बारे में कि कौन सी दवाइयाँ ली जा सकती है ये प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए। तो जो न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी होती है खासकर, या फिर जो मेटाबॉलिक प्रॉब्लम होती है जिसके कारण शरीर को एनर्जी नहीं मिल रही, तो वो एनर्जी के लिए जरूरी है कि आप मल्टीविटामिन, मल्टीमिनरल या फिर जो न्यूट्रास्यूटिकल्स प्रोडक्ट आते हैं वो आप यूज़ करें। तो उसमें काफ़ी एक पॉपुलर प्रोडक्ट है एपेक्स का कि जो है जिंकोविट करके जो टैबलेट्स आती है कि जो एक टैबलेट आप ले सकते हैं पूरे दिन में, कि दिन में कोई एक टाइम आप फिक्स कर दो, उसी टाइम पे ये मेडिकेशन आप लेते हैं। सेकंड हम देखें तो जिंकोविट का ही सिरप आता है कि कोई टैबलेट लेने के लिए कंफर्टेबल नहीं है तो उसका सिरप वगैरह भी आप ले सकते हैं कि जिसका डोज रहता है 5 से 10 एम एल जितना रहता है पूरे दिन में। तीसरा ऑप्शन है यहाँ पे न्यूरोकाइंड गोल्ड के कैप्सूल्स का। तो यहाँ पे जो आप देख रहे हैं कि जो मैनकाइंड की ये प्रोडक्ट है कि न्यूरोकाइंड गोल्ड कैप्सूल्स, तो ये भी एक कैप्सूल पर डे के हिसाब से जो है वो ले सकते हैं आप। अगर ये सूट नहीं करते तो चौथा ऑप्शन बनता है हमारे पास, वो है बेकाडेक्सामिन के कैप्सूल्स का, कि जिसका भी डोज रहता है एक कैप्सूल पर डे के हिसाब से आप उसको ले सकते हैं। पांचवा ऑप्शन बनता है सुप्रा प्लस करके जो टैबलेट्स आती है कि जिसके मैन्युफैक्चर है एबर्ट फार्मास्यूटिकल से, तो ये भी आप ले सकते हैं कि जिसका डोज रहेगा एक टैबलेट पर डे। और उसका कंटेंट हम देखें तो उसके अंदर विटामिन्स रहते हैं, मिनरल्स रहते हैं, ट्रेस एलिमेंट्स एंड एंटीऑक्सीडेंट्स वगैरह रहते हैं कि जो आपके शरीर को एक प्रॉपर एनर्जी वगैरह देते हैं, थकावट वगैरह दूर करने में जो है वो काफ़ी ज़्यादा ये मेडिकेशन आपको मदद करती है।
छठा ऑप्शन है यहाँ पे सुप्राडिन डेली करके जो टैबलेट्स आती है, तो वो भी आप सिमिलर डोज में यूज़ करते हैं और उसके मैन्युफैक्चर जो है वो बेयर फार्मास्यूटिकल्स उसके मैन्युफैक्चर है। और सातवां ऑप्शन है हेल्थ ओके टैबलेट्स का कि जिसके मैन्युफैक्चर है मैनकाइंड फार्मास्यूटिकल और ये एक न्यूट्रास्यूटिकल प्रोडक्ट है कि जिसके अंदर नेचुरल जिनसेंग रहता है, टॉरिन रहता है, zinc, vitamin D and vitamin C जैसे इंग्रेडिएंट्स उसके अंदर रहते हैं कि जो आपको काफ़ी ज़्यादा एनर्जेटिक फील करने में जो है वो मदद करती है। नेक्स्ट यहाँ पे ऑप्शन हम देखें तो वो है मैक्सरिच डेली करके जो टैबलेट्स आती है, कैप्सूल्स वगैरह आती है, और सिप्ला फार्मास्यूटिकल जो उसके मैन्युफैक्चर है कि ये भी आप एक टैबलेट या फिर एक कैप्सूल पर डे के हिसाब से जो है वो यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन है उसमें वो है मैक्सरिच गोल्ड करके medicine आती है, तो वो भी आप सिमिलरली ले सकते हैं, एक कैप्सूल पर डे के हिसाब से उसको जो है वो लेनी होती है। नेक्स्ट ऑप्शन हम देखें तो डॉक्टर रेड्डीज लेबोरेटरी का ये प्रोडक्ट है कि जिसको बेकोजिंक जी कैप्सूल्स कहा जाता है कि जिसके अंदर मल्टीविटामिन है, मल्टी मिनरल है, एंटीऑक्सीडेंट है और जिनसेंग है। तो ये भी एक काफ़ी एक पॉपुलर न्यूट्रास्यूटिकल है कि जो Kamjori, थकान वगैरह को दूर करने के लिए हम यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन देखिए तो सन फार्मा का रिवाइटल एच करके है कि जो मेल फीमेल दोनों के लिए है। Revital H daily health supplements की जो 60 कैप्सूल का आप ये पैकिंग देख रहे हैं और बाजू में रिवाइटल एच वुमन करके भी जो प्रोडक्ट है तो वो भी जो है वो यूज़ कर सकती है महिलाएं कि जो काफ़ी Kamjori, थकान जैसा महसूस करती हैं। नेक्स्ट है जाइडस कैडिला का एक प्रोडक्ट है सुपर म्यून करके, तो उसमें भी आप देखो तो एक काफ़ी कुछ अलग इंग्रेडिएंट्स है जैसे कि मल्टीविटामिन, मल्टीमिनरल, हर्बल इंग्रेडिएंट्स उसके अंदर मिक्स किए गए हैं कि जो एक हर्बल इम्यूनिटी बूस्टर्स के तौर पे आप यूज़ कर सकते हैं, जिसमें विटामिन सी है, डी ई एंड जिंक वगैरह जो है वो प्रेजेंट होते हैं। ये भी एक काफ़ी अच्छा ऑप्शन बनता है हमारे लिए कि अगर आप उस टाइप का न्यूट्रास्यूटिकल्स लें कि जिसमें कुछ हर्बल इंग्रेडिएंट्स भी हो नेचुरल, तो वो भी हम यहाँ पे ये ले सकते हैं कि जिसका डोज हम देखें तो वन टैबलेट पर डे के हिसाब से आप उसको कंज्यूम कर सकते हैं। नेक्स्ट है अरिस्टो फार्मास्यूटिकल्स का प्रोडक्ट देखिए तो वी टोटल करेगी जिसके अंदर जिनसेंग है with multivitamin and multi minerals. फिर एक और यहाँ पे प्रोडक्ट है मल्टी थ्री टैबलेट्स करके कि जो एबेंडिस लाइफ साइंस जो है उसको डिजाइन करते हैं, जिसके अंदर एंटीऑक्सीडेंट है, मल्टीविटामिन और मल्टी मिनरल्स जो है वो प्रेजेंट है। तो ऐसे समझो कि आपको डिटेल में सीखना है बहुत सारी दवाइयों के बारे में, बीमारियों के बारे में, तो आप medicine कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। तो ये कोर्स को ज्वाइन करने के लिए आप हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं या फिर हमारी मोबाइल एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स वगैरह में मिल जाएगी। So good luck and all the best.